जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, पैसा कमाना जीवन में इसलिए आवश्यक नहीं है कि आप बहुत अधिक धनवान बनना चाहते हैं या प्रचुर मात्रा में आपके पास में धन हो, और हर व्यक्ति इसलिए पैसा नहीं कमाना चाहता क्योंकि वो धनवान बनना चाहता है। पैसा आपके पास में इतना आवश्यक है, इतना ज़रूर होना चाहिए कि जिससे व्यक्ति का जीवन निर्वाह बहुत ही अच्छे से हो सके। यदि वो बहुत अधिक धनवान न बन सके फिर भी इतना पैसा व्यक्ति के पास में होना चाहिए जिससे कि वो अपने परिवार का जो गुजर बसर है वो अच्छे से कर सके और जो बेसिक नीड्स हैं उसकी पूर्ति कर सके। इसके बाद इसके बाद जब इंसान और अधिक पैसा कमाना चाहता है तो भौतिक सुख संपदा प्राप्त करने का प्रयत्न करता है। तो इसमें भी कोई गलत बात नहीं है, व्यक्ति को इसके लिए भी प्रयत्न करना चाहिए कि वो अधिक से अधिक मात्रा में भौतिक सुख संपदा को प्राप्त कर सके। और इसके लिए व्यक्ति कड़ी से कड़ी मेहनत करता है, बहुत मेहनत करता है, हर जगह हाथ पैर हिलाता है, मारता है, और कुछ लोग सफल हो जाते हैं और कुछ लोग इसमें असफल रह जाते हैं, सफल नहीं हो पाते हैं। कुछ लोग सफल होते होते रह जाते हैं और उस हद तक नहीं पहुंच पाते हैं जहां तक वो पहुंचना चाहते हैं। तो आज मैं जो उपाय आपको बताऊंगा, इस उपाय से आप जिस भी अवस्था में हैं जीवन के, वहाँ से आपको ऊपर उठने में बहुत ही आसानी रहेगी, बहुत ही मदद मिल जाएगी। एक ऐसी शक्ति आपकी हेल्प करेगी जिसको आपने न कभी देखा न कभी सुना होगा, लेकिन वो इस तरह से आपकी हेल्प करेगी कि अभी तक आप जिसके भी पास जा रहे थे काम के सिलसिले से या किसी भी तरह से या पैसे के लिए कहीं पर भी जा रहे थे और जहाँ से आपका कामकाज रुक रहा था, वे ही लोग सामने से आपका कांटेक्ट करेंगे और आपका कामकाज इतना बेहतर और इतना अच्छे से चलने लग जाएगा कि आप जो कोई भी अवस्था है वहाँ से काफ़ी ऊपर उठ जाएंगे। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तंत्र मंत्र टोने टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, व्रत त्यौहार, पूजा विधि इत्यादि के बारे में भी समय समय पर जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इसी तरह की जानकारी इसी चैनल के माध्यम से आपको देते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ आज का उपाय कि आज के उपाय में व्यक्ति को करना क्या है, किस तरह से वो उपाय करे कि जिससे वो जो कुछ भी चीज़ चाहता है वो चीज़ उसको बहुत ही आसानी से मिल जाए। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, इस उपाय को आपको शनिवार के दिन करना है, शाम के समय पे करना है। ठीक ऐसे समय पे करना है कि जब सूर्योदय हो रहा हो, होने वाला हो, ऐसे समय पे आपको करना है। सूर्यास्त के 10 मिनट पहले पहले आप इस उपाय को कर लें। सूर्यास्त होने के बाद आपको इस उपाय को नहीं करना है, सूर्यास्त के जस्ट पहले आप इस उपाय को कर लें।
एक पीपल का जो पेड़ होता है उसका पत्ता है या पान है, जहाँ कहीं भी अलग-अलग जगह पर अलग-अलग भाषा में बोला जाता है, उसका एक पान ऐसा ले लें जो सूखा ना हो, हरा हो, एकदम व्यवस्थित हो, कहीं से कटा फटा टूटा ना हो, ऐसा एक सुंदर सा एक पान ले लें। घर से आप जल लेकर के जाएं और उसको आप धो लें, स्वच्छ कर लें। कुमकुम को गीला करके उस पान में सीधी तरफ पर स्वस्तिक का चिन्ह बनाएं। उस पर एक सुपारी रख दें, उस पर सूखा कुमकुम, हल्दी और चावल रख दें। अब इस पान को आप पीपल के पेड़ के जड़ के पास आप रख दें। संपूर्ण श्रद्धा के साथ आप इसको वहाँ पर रख दें। थोड़ा सा दही वहीं पर पान के पड़ोस में ज़मीन पर डाल दें। एक घी का दीपक जला दें, दो अगरबत्ती लगा दें। पीपल के पेड़ की सात दफ़ा प्रदक्षिणा करें और आपका जो कोई भी मनोकामना है वो मन ही मन वहाँ पर बोलें। ऐसा करके घर आ जाएं, स्वच्छ हो जाएं। इतना सटीक उपाय है ये कि यह करने से आपके धन के मार्ग में, पैसों के मार्ग में आने वाली कैसी भी रुकावट होगी वो दूर हो जाएगी। और इसको करने के बाद आप देखेंगे कि आपके घर में पैसा लगातार आने लग जाएगा, एकदम अचानक अचानक से पैसा आने लग जाएगा। आपने सोचा नहीं होगा, ऐसी जगहों से आपके पास में पैसा आने लग जाएगा। इस उपाय को सात शनिवार तक लगातार करना है, बिना रुके टुके, यानी शनिवार शनिवार के दिन ही करना है। सात शनिवार आपको इस उपाय को करना है। यदि बीच में आपका सब कुछ सही भी हो जाता है, इसके बावजूद आपको सात शनिवार इस उपाय को करना है। और अंतिम शनिवार के दिन आपको कोई मिठाई, सफ़ेद मिष्ठान आपको उस पेड़ की जड़ पे चढ़ाना है। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।